दोस्तों, जिंदगी में कब कौन पलट जाए कहना मुश्किल है। नेता पलट जाए तो आश्चर्य नहीं होता है, लेकिन अगर शिक्षक ही पलट जाए तो फिर आश्चर्य होना लाजमी है। अपने देश की राजनीति का एक ऐसा दुर्भाग्य है कि इसमें जो भी आता है वो पहले ही अपने सिद्धांतों और विचारधाराओं को झोला में रखकर टांग देता है और फिर राजनीति में प्रवेश करता है। कुछ ऐसी बातें कही जा रही है UPSC teacher Awadh Ojha sir के लिए। ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि सर का एक वीडियो काफ़ी वायरल हुआ था, जिसमें उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी की तुलना मोहम्मद गोरी से की थी। इसमें उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी पर तंज कसते हुए कहा था कि अब संविधान भंग कर देना चाहिए और उन्हें क्राउन पहन लेना चाहिए मोदी डायनेस्टी की। मुगल डायनेस्टी का चैप्टर तो किताबों से हटा ही दिया गया है, तो हम लोग कोई डायनेस्टी तो पढ़ेंगे। आगे उन्होंने कहा था कि प्रधानमंत्री मोदी के कोई बच्चे नहीं हैं तो ये कोई मुद्दा नहीं है। मोहम्मद गौरी के भी कोई संतान नहीं थे, उनके कमांडर ही उनके बच्चे थे। नया पार्लियामेंट ही उनका महल बन जाएगा। दोस्तों, आप समझिए कि प्रधानमंत्री मोदी के लिए इतने कठोर शब्दों का प्रयोग करने वाले Awadh Ojha सर की बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़ने की चर्चा हो रही है। यानी अगर उन्हें टिकट मिल जाता है तो वो सीधे 180 डिग्री पर पलटी मार लेंगे। उनके तरफ से इन खबरों का कोई खंडन भी नहीं आ रहा है, यानी उनका बीजेपी के तरफ से चुनाव लड़ने का पूरा मन है और अब बीजेपी को भी उनके स्टेटमेंट से कोई ऐतराज़ नहीं है, ऐसा साफ लग रहा है। तो अब कह सकते हैं कि इस देश में सिर्फ नीतीश बाबू ही पलटी मार नहीं है, बल्कि जिनको भी मौका मिलता है वो पलटी मार लेते हैं। आपको बता दें कि पिछले दिनों Awadh Ojha सर की फोटो उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य और बीजेपी के राज्यसभा सांसद दिनेश शर्मा के साथ वायरल हुई थी, जिसके बाद से ही चर्चाओं का बाजार गर्म है कि बीजेपी उन्हें कैसरगंज से टिकट दे सकती है। चर्चा एक और सीट को लेकर भी है, इसके बारे में आपको आगे बताएंगे, लेकिन पहले आपको बता देते हैं कि उन्हें बीजेपी क्यों टिकट देने जा रही है। इसकी सबसे बड़ी वजह है कि Awadh Ojha स्टूडेंट के बीच काफ़ी पॉपुलर हैं, हिस्ट्री जैसे सब्जेक्ट को काफ़ी रोचक तरीके से पढ़ाते हैं, इसलिए उनका रील भी खूब वायरल होता है। कोरोना काल कुछ शिक्षकों के लिए एक सुनहरा अवसर बनकर आया था। अपने अलग पढ़ाने के अंदाज के चलते कई शिक्षक वायरल हुए थे और घर घर तक पहुंच गए थे। इनमें से ही Awadh Ojha सर भी शामिल हैं, इसलिए बीजेपी इन्हें टिकट देकर इनकी लोकप्रियता का फायदा उठाना चाहती है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक Awadh Ojha से बीजेपी के कई सीनियर लीडर्स ने भी संपर्क किया है और उन्हें कैसरगंज सीट से चुनाव लड़ने का ऑफर दिया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कैसरगंज से ब्रजभूषण शरण सिंह सांसद हैं, जिन पर पिछले साल महिला पहलवानों ने यौन शोषण का आरोप लगाया था। इन्हें कुश्ती संघ के अध्यक्ष से हटाने के लिए देश के नामी पहलवानों ने धरना प्रदर्शन किया था, जिसके बाद से ही ये विवादों में हैं। बीजेपी ने इनका टिकट काटने का पूरा प्लान बना लिया है, क्योंकि अगर इन्हें फिर से टिकट मिलता है तो बीजेपी को हरियाणा में नुकसान उठाना पड़ सकता है। लेकिन बृजभूषण शरण सिंह का टिकट काटना भी आसान नहीं है, क्योंकि ये लंबे समय से सांसद हैं और इनकी क्षेत्र में काफ़ी पकड़ है। अगर ये नहीं मानते हैं तो बात ये भी चल रही है कि बीजेपी इनके कहे किसी आदमी को टिकट दे सकती है। इसलिए Awadh Ojha के लिए एक और सीट की काफ़ी चर्चा है, वो है इलाहाबाद। बीजेपी यहाँ से ब्राह्मण जाति से आने वाले व्यक्ति को ही टिकट देती रही है। ऐसे में Awadh Ojha इनके इस क्राइटेरिया में भी फिट बैठते हैं और इसके साथ ही इलाहाबाद स्टूडेंट्स का हब भी है, जहां वे आसानी से अपनी बात लोगों तक पहुंचा सकेंगे। अगले एक दो दिनों में बीजेपी की दूसरी लिस्ट आने वाली है। ऐसे में देखने वाली बात होगी कि क्या Awadh Ojha सर का नाम इस लिस्ट में रहता है या नहीं। देखते रहिए Public Vaani और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।